नमस्कार, मैं हूं श्वेता झा और आप देख रहे हैं aajtak. बड़ी खबर इस वक्त की, दिल्ली नगर निगम उपचुनाव में aam aadmi party ने बंपर जीत दर्ज की है। आपको बता दें कि 5 सीटों में से 4 सीट पर हुए उपचुनाव में aam aadmi party की जीत हुई है। कल्याणपुरी, त्रिलोकपुरी, शालीमार बाग और रोहिणी नगर निगम में aam aadmi party ने शानदार प्रदर्शन करते हुए जीत दर्ज की है, जबकि चौहान बांगर सीट पर Congress को जीत हासिल हुई है। इस उपचुनाव में bjp का सुपड़ा साफ हो गया है। दिल्ली के मुख्यमंत्री और aam aadmi party के राष्ट्रीय संयोजक arvind kejriwal और उप मुख्यमंत्री manish sisodia aam aadmi party के मुख्यालय पर पहुंचे और जनता का शुक्रिया अदा किया। तो आपको हम बता दें कि दरअसल ये कल्याणपुरी जो सीट थी जहां पर जीत दर्ज हुई है वो है कल्याणपुरी, त्रिलोकपुरी, शालीमार बाग, रोहिणी, ये 4 सीटों पर कब्जा हुआ है आपका और एक सीट चौहान बांगर, ये सीट जो है ये Congress के खाते में गई है। हालांकि आपको बता दें कि Congress ने यहां पर बहुत बड़े मार्जिन से सीट चौहान बांगर की यहां पर जीत दर्ज की है और सबसे बड़ा संदेश यहां पर अगर किसी को जाता है तो वो bjp को जाता है, क्योंकि पिछले 15 सालों से निगम पर bjp का कब्जा रहा है और ऐसे में आपको बता दें ये उपचुनाव कई मायनों में इसलिए भी खास रहा है।
दिल्ली नगर निगम के उपचुनाव में जिस तरह दिल्ली की जनता ने 5 में से 4 सीट aam aadmi party को देकर arvind kejriwal जी की राजनीति पर भरोसा जताया है और जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा साफ किया है, उससे ये बात साफ हो गई है कि एमसीडी के 15 साल के bjp के शासन से अब दिल्ली की जनता बहुत तंग आ चुकी है और अब चाहती है कि पूरी तरह से झाड़ू लगा के bjp को साफ कर दिया जाए नगर निगम से। और ये चुनाव इस बात का संकेत है कि जनता क्या चाहती है। आने वाले चुनाव में जब नगर निगम का चुनाव होगा अगले साल, वहाँ भी यही स्थिति होगी। भारतीय जनता पार्टी का पूरी तरह से सुपड़ा साफ होगा और aam aadmi party की राजनीति, arvind kejriwal जी की जो काम करने वाली राजनीति है, उसकी जीत होगी। और मैं इस जीत के लिए जो आज प्रचंड जीत हुई है, 5 में से 4 सीटें मिलना बहुत बड़ी जीत है। मैं सभी कार्यकर्ताओं को बहुत बहुत बधाई देता हूं और दिल्ली के सभी वोटर्स को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने arvind kejriwal जी की राजनीति पर इतना भरोसा जताया।
रामकिंकर सिंह हमारे संवाददाता हमारे साथ ज्यादा जानकारी के साथ जुड़े हैं। रामकिंकर, बहुत बड़ी जीत इसे कहेंगे aam aadmi party के लिए और खुद aam aadmi party के नेता भी इसे बता रहे हैं कि 2022 में जो चुनाव होने वाला है निगम का, उसका सेमीफाइनल था। तो क्या ये मान लिया जाए कि दिल्ली की जनता जो है वो अब वाकई bjp से तंग आ चुकी है?
श्वेता, जिस तरह से manish sisodia ने इसे सेमीफाइनल कहा, इसके पीछे जो सबसे बड़ी वजह है ये कि कोरोना काल के बाद ये पहला ऐसा चुनाव है। ऐसे में बीते साल क्या कुछ रहा, लोगों का मूड क्या था, ये चुनाव इस बाबत साफ तौर पर संदेश देगा। जहां पर मैं खड़ा हूं वो मंडावली का काउंटिंग सेंटर है। त्रिलोकपुरी कल्याणपुरी के दो वार्ड से aam aadmi party के कैंडिडेट ने काफ़ी बड़े मार्जिन से यहां पर जीत दर्ज की है। यह दोनों सीटें इस मामले में बेहद खास मानी जाती हैं कि जो सफाई कर्मचारी हैं, खासकर दिल्ली नगर निगम में काम करते हैं, वह वाल्मीकि या जाटव समुदाय से आते हैं और ज़्यादातर इन्हीं दो वार्ड में रहते हैं। ऐसे में अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि उनका मूड क्या है। शायद यही वजह है कि manish sisodia कह रहे हैं कि ये सेमीफाइनल है। ऐसे में bjp के लिए बहुत ज़्यादा चुनौती इस बात की भी है कि किस तरह से अगले साल जब चुनाव होगा तो वो इन लोगों को अपने पक्ष में कर सकते हैं या करने की कोशिश करते हैं। दूसरी बात, निगम चुनाव के जरिए aam aadmi party ये चाहती है कि वह निगम से, जहां पर 14 सालों से शासन कर रही है bjp, वहां से उखाड़ फेंके और इसको जब वो कामयाब होते हैं ऐसा करने में, तब वह पूरी तरह से साबित कर पाएंगे कि केजरीवाल का जो विकास मॉडल क्या है। क्योंकि अक्सर जब भी केजरीवाल बात करते हैं तो वो साफ तौर पर कहते हैं कि दिल्ली का केजरीवाल मॉडल क्या है, दिल्ली सरकार का विकास का मॉडल क्या है, और इस जहां कहीं रोड़ा आता है तो वो निगम आता है।
जी
तो ऐसे में उनको ऑक्सीजन मिली है। जाहिर तौर पर अब अलग अलग मोर्चों पर इसका जिक्र होगा। वहीं अब bjp में मंथन का दौर होगा, क्या कमियां रहीं इस बाबत ये जानने की कोशिश की जाएगी कि आखिरकार की वजह क्या रही कि वह मतदाताओं को अपने पक्ष में नहीं कर सके। लेकिन दूसरी तरफ aam aadmi party के लिए झटका भी है कि मुस्लिम बहुल इलाके से उनका कैंडिडेट नहीं जीता, बल्कि वहां से उसे हार मिली, वो भी काफ़ी बड़े वोटों के अंतर से। इस मुद्दे पर जब मैंने आतिशी मरलेना से बात की तो उन्होंने कहा।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आपका रामकिंकर तमाम जानकारी के लिए। bjp के लिए इनफैक्ट ये बड़ा संदेश है। bjp को समझने की यहां पर कोशिश है कि हमेशा प्रधानमंत्री का नाम या फिर फंड की कमी को लेकर आप मुद्दा नहीं बना सकते हैं, काम करना होगा, सीधी सी बात। रुक करेंगे अगली खबर का। आपको बता दें, राहुल गांधी ने आपातकाल को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने माना है कि आपातकाल Congress सरकार की बहुत बड़ी गलती थी। इस कबूलनामे के साथ ही राहुल ने आरएसएस पर भी जमकर निशाना साधा। उन्होंने संघ पर गंभीर आरोप लगाए।
I think that was a mistake. Absolutely, that was a mistake. And my grandmother said as such. Very different though.
Yeah.
And there's a fundamental difference between what happened in the emergency, and it was wrong, and what is happening now. The Congress Party at no point attempted to capture India's institutional framework. And frankly, the Congress Party doesn't even have that capability. Our design doesn't allow us that. Even if we want to do it, we can't do it.
हम रुकेंगे यहां पर एक छोटे से ब्रेक के लिए, बने रहे हमारे साथ, देखते रहिए aajtak.
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए aajtak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।